हेलो एंड welcome. आज बेसिकली जो है हम लोग क्या डिस्कस करेंगे कि आपको बोर्ड के एग्ज़ाम में ये जो Short answer टाइप होते हैं, जिनको कि हम लोग लघु उत्तरीय प्रश्न भी बोलते हैं, मतलब कि जिसमें आपको दो मार्क्स मिलते हैं, उन प्रश्नों का जो है उत्तर का फॉर्मेट क्या रहना चाहिए और आप किस तरह से लिखें ताकि आपके सामने अगर कोई एग्जामिनर जो आपका कॉपी जांच कर रहा है वो कितना भी नॉलेजेबल पर्सन क्यों ना हो या वो कितना भी कॉपी टाइट क्यों ना जांच करे, उसे एक भी मौका नहीं देना है कि वो आपका एक नंबर एक नंबर क्या 0.1 नंबर भी आपका डिडक्ट कर सके। ठीक है, मेरी बात आप लोगों को I hope so समझ में आ गई होगी कि मैं आप लोगों को क्या बोलने की कोशिश कर रहा हूँ। एग्जामिनर को आपको एक पॉइंट भी 0.1 भी आपको जो है नंबर नहीं कट करने देना है। ठीक है, तो देखिए सबसे पहली बात तो आपको जो है एग्जाम में जाने से पहले आपको खुद अपने दिमाग में कुछ कुछ पॉइंट्स हैं उनको जो है ध्यान रखना होगा। सबसे पहला पॉइंट ये है कि आपको एकदम जो है आप जो भी आंसर लिखें एकदम क्लियर लिखें। अगर आपकी राइटिंग उतनी अच्छी नहीं भी है तो आपका जो लिखने का तरीका है वो विजिबल रहना चाहिए, किसी को डिफ़िकल्टीज नहीं होनी चाहिए पढ़ने में। अगर आपकी अक्षर के, आपके वर्ड्स के जो है बनावट जो है स्ट्रक्चर अगर अच्छे नहीं है, जिनसे आपका राइटिंग अच्छा नहीं होता है, तो उसमें भी हड़बड़ाने की कोई बात नहीं है। अगर आप अपने मैसेज को या अपने उत्तर को जो है अच्छे ढंग से प्रस्तुत करते हैं, अच्छे ढंग से प्रेजेंट करते हैं, तो सामने वाला को अगर पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो सबसे पहला पॉइंट क्या रखना है कि आपका जो प्रेजेंटेशन होना चाहिए, आपका जो उत्तर का प्रेजेंटेशन होना चाहिए वो काफ़ी ही क्लीन होना चाहिए। अगर आपकी राइटिंग उतनी भी अच्छी नहीं है तो आप उसे क्लीन लिखें, साफ-साफ लिखें, सबसे पहली बात तो ये, ठीक। और देखिए अगर आपकी राइटिंग अच्छी है तो उसमें तो वो आपका प्लस पॉइंट हो गया, ठीक है। मतलब एग्जामिनर को एग्जामिनर को जो कॉपी आपका जांच कर रहा है उसे किसी भी प्रकार की डिफ़िकल्टीज फेस नहीं होनी चाहिए किसी भी वर्ड्स को पढ़ने में, ठीक है। एकदम वो क्लियरिटी रहनी चाहिए कि हाँ थोड़े दूर से भी देखे तो हाँ बच्चे ने ये लिखा है, चलो सही है। दूसरी बात क्या है कि जो आपका बनावट रहना चाहिए उत्तर का, मतलब प्रश्न देख करके जो बनावट रहना चाहिए उत्तर का, वो आपको मालूम रहना चाहिए कि उसमें क्या-क्या आप लिखने जा रहे हैं, ताकि वह उस प्रश्न के उत्तर को जस्टिफाई कर सके। मतलब जो भी आप उत्तर लिख रहे हैं वह जो प्रश्न पूछ रहा है वह कम्प्लीटली उस प्रश्न को जस्टिफाई कर रहा है और कम्प्लीटली उस प्रश्न को आंसर दे रहा है। अभी मैं आप लोगों को जैसे कि मैं जो है कुछ कुछ एग्जाम्पल लूँगा, कुछ कुछ एग्जाम्पल लूँगा, जैसे कि ये आपका जो है मॉडल पेपर का क्वेश्चन है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए कि मैं दूसरा और पहला एग्जाम्पल लूँगा और उसमें आपको बताऊँगा और मैं आपको लिख करके दिखाऊँगा कि कैसे आपको जो है बोर्ड में क्वेश्चन लिखना है ताकि एग्जामिनर को एक नंबर, एक नंबर तो बहुत बड़ी बात हो गई, एग्जामिनर को किसी भी एग्जामिनर के दिमाग में भी ना, ना आए कि वह आपका नंबर काट सके। I hope so कि मैंने आपको जो भी बताया अभी तक आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए, तो एक बार मैं क्या करता हूँ, तो अभी आपको समझ में आ गई, तो इन सब चीज़ों को आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो अभी मैं क्या करूँगा, अभी मैं सिंपली एक ये दो नंबर पहले क्वेश्चन लूँगा, ये दो नंबर पहले क्वेश्चन लूँगा, उसके बाद से मैं आपको लिख करके भी बताऊँगा, लाइव लिख करके भी बताऊँगा मैं आपको, तो आपको पता चलेगा कि किस तरह से जो है अगर आपको आंसर मालूम है तो क्या-क्या चीज़ें लिखनी है और किस तरह से उनको फॉर्मेट करके एक अच्छे तरह से डिलीवर करना, एक अच्छे तरह से प्रस्तुत करना है आपको आंसर। क्योंकि देखिए, आप कितने भी नॉलेजेबल पर्सन क्यों ना हो, एग्जामिनर वो आपको वहाँ देखने नहीं जा रहा है, क्योंकि आपका नॉलेज किस में डिलीवर हो रहा है, आपका नॉलेज जो आपकी उत्तर पुस्तिका है, जो आंसर शीट है, उसमें आपका नॉलेज डिलीवर हो रहा है, ठीक। और ये डिलीवरी कैसे पता चलेगा कि एग्जामिनर को कि ये कि आप एक अच्छे स्टूडेंट हैं, तो यहाँ पे आपके उत्तर के बनावट से, आपके उत्तर के प्रेजेंटेशन से पता चलेगा एग्जामिनर को कि आप कितने अच्छे स्टूडेंट हैं। अगर आप अच्छे स्टूडेंट नहीं भी हैं और अगर आपने किसी तरह से आंसर को रट लिया है और किसी तरह से आपने उसको फॉर्मेट करके को अच्छे फॉर्मेट में दिखाया है, तो आप एक अच्छे स्टूडेंट माने जाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ बहुत मैटर करता है, ये चीज़ बहुत मैटर करता है कि आप जो है इस उत्तर पुस्तिका में किस तरह से अपने उत्तर को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। और रटने का कहने का मतलब ये नहीं है कि आप अच्छे स्टूडेंट नहीं हैं। देखिए, रटना तो पड़ता ही है। मैं रट, मैं भी अगर किसी सिचुएशन में हूँ, अगर मुझसे वो चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो मैं भी रटता हूँ, लेकिन अल्टीमेट एम क्या रखना है दिमाग में हमेशा आपको कि आपको आगे जा कर के वो चीज़ समझना है, ठीक है। I hope so कि मैंने जो भी आप लोगों को बोला वो चीज़ समझ में आई होगी। चलिए, तो सबसे पहले क्या करते हैं, हम एक दूसरा नंबर क्वेश्चन लेते हैं। दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है और ये कितने मार्क्स का है, दो मार्क्स का। हम लोग इस पे फोकस कर रहे हैं मेनली Short answer टाइप, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्न पे, ठीक। तो इसमें से दस प्रश्नों के उत्तर देने होते हैं आपको, ठीक है। तो मान लीजिए कि ये आपका क्वेश्चन है, write Gauss law of electrostatics, स्थिर विद्युत के गॉस परिमेय को लिखें, ठीक है। तो ये आपका क्वेश्चन है। मान लीजिए कि आपकी उत्तर पुस्तिका भी हिंदी में ही रहती है, रूलिंग वाली रहती है, ठीक है। मान लीजिए कि ये आपकी उत्तर पुस्तिका है, ठीक। दो नंबर क्वेश्चन आप लोगों ने देखा, I hope so कि दो नंबर क्वेश्चन क्लियर होगा आप लोगों का। तो अब हम आंसर कैसे लिखेंगे, ठीक है। मान लीजिए कि हम यहाँ पे आंसर लिखेंगे, ठीक है, आंसर।
ठीक है, अब देखिए सबसे पहली बात तो आपका राइटिंग मैटर नहीं करता है। मैटर क्या करता है कि आप कितने क्लियर लिख रहे हैं, और अगर राइटिंग आपका अच्छा है तो आपके लिए वो प्लस पॉइंट है। अगर जिनका नहीं अच्छा है तो वो कोशिश करें कि आप कितनी क्लियरिटी के साथ आंसर लिख रहे हैं। और उससे भी पहले आपको क्या ज़रूरत है कि उसका प्रश्न का उत्तर आपको आना चाहिए। ऐसा नहीं है कि प्रश्न का उत्तर नहीं आ रहा, आप कुछ भी अच्छे राइटिंग में लिख करके आ जाए तो एग्जामिनर तो इतना बेवकूफ़ नहीं है कि उन्हें पता नहीं चलेगा कि आपने क्या लिखा है या क्या नहीं लिखा है। वो लोग काफ़ी पढ़े लिखे लोग होते हैं और वो आंसर पढ़ के ही आपके जो थॉट प्रोसेस है उसको आपको बता सकते हैं कि आप किस विचारधारा के स्टूडेंट है या मनुष्य है। ठीक है, तो कोशिश करिएगा कि एग्जामिनर के साथ किसी भी तरह का जो खेल है ना खेले और एग्जामिनर के साथ जो है प्ले ना करे कोई भी तरह का। एग्जामिनर के साथ टू बी ऑनेस्ट रहें, आप अच्छे ढंग से अपने उत्तर को लिखें और उसको रिप्रेजेंट करें। ठीक है, तो हम लोगों ने पढ़ा क्वेश्चन क्या था हम लोगों का, गॉस लॉ पूछा गया था, गॉस परिमेय क्या है। ठीक है, गॉस स्थिर विद्युत का गॉस परिमेय लिखे, राइट गॉस लॉ थ्योरम। ठीक है, तो अब देखिए मान लीजिए कि इसको, इस आंसर को हमको लिखना है। ठीक है, इस आंसर को हमको लिखना है। ठीक, तो हम सिंपली क्या करेंगे, यहाँ आंसर देंगे और सबसे पहले हमको क्या लिखना है, गॉस थ्योरम। और देखिए मान लीजिए अभी मैं इंग्लिश में ही आपको लिख करके बताऊंगा और देखूंगा अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आ रहा है तो मैं इसका हिंदी वर्जन भी बना दूंगा, मतलब हिंदी में आंसर लिख करके भी वो मैं आप लोगों को बता दूंगा। आज का जो आंसर रहेगा मेनली मैं इंग्लिश में ही लिखूंगा। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले क्या करना, गॉस थ्योरम लिखना है। तो आप सिंपली क्या करिए, यहाँ पे गॉस थ्योरम लिखना है तो यहाँ पे जो है एक गॉस, गॉस, गॉस थ्योरम यहाँ लिख दीजिए। ठीक, और इसके अंदर, इसके अंदर आप इस तरह से अंडरलाइन कर भी सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, ये आपके मर्जी पे है। ठीक है, उसके बाद से फिर तब यहाँ पे लिखना स्टार्ट करिए। क्या है गॉस थ्योरम कि the, the electric flux, the electric flux passing through, passing through, passing through a closed surface, a closed surface, a closed surface, surface is, is equal to the, is equal to the 1 divided by epsilon naught, 1 divided by epsilon naught times The total charge total charge enclosed enclosed by the surface by the surface. ठीक, देखिए तो ये मैंने आंसर लिखा। अब देखिए मेरी राइटिंग उतनी अच्छी नहीं है, टू बी ऑनेस्ट, अगर मैं ईमानदारी पूर्वक बोलूँ तो मेरी राइटिंग उतनी अच्छी बनावट नहीं है, मेरे अक्षरों की जो बनावट है वो उतनी अच्छी नहीं है। लेकिन मैंने, मुझे पता है ये बात, ये फैक्ट मुझे पता है, मैं मैं अपने बारे में जानता हूँ कि मेरी राइटिंग अच्छी नहीं है, तो मैं कोशिश करता हूँ कि मैं जो भी वर्ड्स लिखूँ उसको एकदम क्लियर लिखूँ ताकि उसको पढ़ने में परेशानी ना हो। ठीक, अब देखिए जैसे कि आप भी पढ़िएगा तो I hope so कि आपको, देखिए राइटिंग तो मेरी अच्छी नहीं है ये तो मुझे भी मालूम है, लेकिन ये आप पढ़िएगा तो आपको पढ़ने में किसी भी तरह की परेशानी नहीं होगी। ठीक, अब देखिए कितने बच्चे यही लिख करके छोड़ देंगे, लेकिन ये जो है कम्प्लीटली जो है आंसर को जस्टिफाई नहीं कर रहा है। जो एक जो फुल पैकेज रहना चाहिए, दो नंबर का फुल पैकेज, इसमें आपको एक नंबर मिल सकता है, तो इतना पे नहीं छोड़ना है। इलेक्ट्रिक फ्लक्स देखिए फिजिक्स है, फिजिक्स में आपको जहाँ पे भी फार्मूला आपको लगे कि यहाँ पे फार्मूला हमको देना चाहिए और मैथमेटिकल एक्सप्रेशन देना चाहिए, मैथमेटिकल वे में लिख देना चाहिए उस चीज़ को, तो वहाँ ज़रूर वहाँ घुसाइएगा। ठीक है, तो इस स्टेटमेंट से, इस स्टेटमेंट से हम क्या लिख सकते हैं कि फ्लक्स जो होगा, फाई जो होगा, किसके बराबर होगा, one divided by epsilon naught times Q. यही है मेरा गॉस लॉ। उसके बाद देखिए ये फाई सिंबल जो है अभी तक इस आंसर में हम कहीं पे बोल रहे हैं कि फाई क्या है नहीं पता, लेकिन क्यू अंडरस्टूड रहता है कि क्यू चार्ज है और एप्सिलॉन not आपका परमिटिविटी है। ठीक है, तो अब यहाँ पे लिख देंगे कि वेयर, वेयर इस तरह से यहाँ कॉमा देंगे और इसको इस तरह से घेर भी देंगे तो कोई परेशानी नहीं है। ठीक है, ताकि जो है एग्जामिनर को लगे कि हाँ आपको इसको घेर दीजिए, यहाँ पे यहाँ लिख दीजिए where phi is, phi is flux passing through, passing through, through closed surface, closed surface. और एक बात देखिए, यहाँ पे मैंने जो है, यहाँ पे क्या है कि मेरे दो, ये दो लाइन के बीच जो गैप है, ये दो लाइन के बीच जो गैप है, क्या हो रहा था कि अगर मैं यहाँ से लिखता तो शायद मैं जो क्लियरिटी रहनी चाहिए वो नहीं आ रही है, तो वो आप लोग देख लीजिएगा कि एक लाइन छोड़ करके लिखे या फिर सेम लाइन में लिखे, तो वो आपके राइटिंग पे डिपेंड करता है और राइटिंग का जो आपका फॉन्ट है, साइज है, उस पर डिपेंड करता है। ठीक है, तो <clears throat> ये हो गया। ठीक, और क्या जानते हैं कि, और क्या हम जानते हैं कि फ्लक्स जो होता है, ऑल्सो, ऑल्सो फ्लक्स के बारे में आप लोग ये भी पढ़े होंगे, ऑल्सो फाई जो होता है, यानी कि फ्लक्स जो होता है, फाई जो होता है वो क्लोज्ड सरफेस, क्लोज्ड इंटीग्रल जो होता है, क्लोज्ड इंटीग्रल किसका होता है, ई मतलब electric field dot D S, मतलब आपका सरफेस वेक्टर, ठीक है, ये होता है, ठीक। इसको भी आप इस तरह से यहाँ पे घेर दीजिए, ठीक, इसको भी आप इस तरह से यहाँ घेर दीजिए, अच्छे ढंग से घेरिएगा थोड़ा, ठीक, ये हो गया, ठीक। अब इसको आप जो है इक्वेशन एक बोल सकते हैं, इसको आप यहाँ पे एक बोल दीजिए और यहाँ पे दो बोल दीजिए, ठीक। वन और टू से क्या लिख सकते हैं आप, तो यहाँ पे क्लियर लिखिए एकदम, from, from one and to, इस इक्वेशन एक और दो से क्या बोल सकते हैं आप, क्या बोल सकते हैं कि closed integral of E dot D S, E dot D S equal to क्या बोल सकते हैं आप, Q divided by epsilon naught, ठीक। एक और दो से आप ये बोल सकते हैं, इसको भी आप इस तरह से क्लोज कर दीजिए, ठीक। अब देखिए, अब फाइनली आप क्या बोल सकते हैं, इसको क्या बोल सकते हैं, अब देखिए इस चीज़ को, अब थोड़ा मैं यहाँ पे टिक मार रहा हूँ, टिक मार रहा हूँ, लेकिन आपको करना नहीं है, मैं आपको समझाने के लिए यहाँ बोला। ये जो लिखे हम, ये जो लिखे E dot D S, close integral of E dot D S, इसको आप इस तरह से भी तो लिख सकते हैं ना लैंग्वेज के रूप में, द सरफेस इंटीग्रेशन, ये जो देखिए ये जो इंटीग्रेशन है, ये वाला इंटीग्रेशन जो है, ये जो गोल इसमें दे दिया है, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, सरफेस इंटीग्रल बोलते हैं, ठीक है। The surface integration, the surface integration, the surface integration of किसका हम लोग किए हैं integration, electric field, electric field along, along the, along the, along the closed surface, along the, okay, मुझे यहाँ स्पेस थोड़ा नहीं मिल रहा है थोड़ा, इसलिए दिक्कत हो रहा है लिखने में। Along the closed surface, along the closed surface, surface is equal to the, equal to the 1 divided by epsilon naught times the total, the total charge, total charge, ठीक है, ये हो गया। अब देखिए, तो ये मेरा एक तरह से हो गया पूरा कंप्लीट। अब देखिए इस चीज़ को समझाने के लिए, इस चीज़ को समझ, अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा तो देखिए ये जो है आप थोड़ा जैसे कि यहाँ देखिए अभी तक आप लोगों ने ये वेक्टर ई और डी एस को भी अभी तक आप लोगों ने अपने उत्तर में जस्टिफाई नहीं किया, अपने आप उत्तर में दिखाया नहीं है। तो आप लोगों ने पढ़ा होगा कि ये जो क्लोज्ड सरफेस हो गया आपका, ये आपका क्लोज्ड सरफेस हो गया, ये आपका क्यू इसके अंदर रखा हुआ है, ठीक है, ठीक है, क्यू रखा हुआ है आपका, और ये जो है आपका, ये जो है आपका एक, एक, एक सरफेस हो गया, एस हो गया, और ये जो है ये वेक्टर आपका ई हो गया, ठीक है, और ये डी एस वेक्टर हो गया, ठीक है, और तो इस तरह से भी आप दिखा सकते हैं, ठीक है, ताकि आपको एक्चुअल एग्जामिनर को पता चले कि आप लोगों ने गॉस थ्योरम समझा है अच्छे ढंग से, और आप तब आप लोगों ने ये जो है जो आपका डायग्राम वगैरह ये सब आप लोगों ने बनाया, समझ के बनाया। तो ये देखिए, ये आपको जब एग्जामिनर आपको चेक करेगा कॉपी, अब देखिए ये पूरी तरह से आपको फुल पैकेज आंसर हो गया। ये जो क्वेश्चन का आपको, ये जो क्वेश्चन था, क्या क्वेश्चन था कि write Gauss theorem of electrostatics. तो मैंने जो है दो नंबर के थ्रू ही ये देखिए एकदम फुल पैकेज आंसर हो गया। ये हुआ कि नहीं हुआ? इसमें बताइए कि आप बताइए कि अगर इस आंसर को लिखिएगा आप, इस आंसर को अगर आप लिखिएगा तो किस पॉइंट पे आपका एक नंबर कटने का या आपका हाफ नंबर कटने का या एक चौथाई नंबर कटने का या एक बटा दसवां भाग कटने का नंबर का किस पॉइंट पे चांस होगा, किस पॉइंट पे चांस होगा, आप हमको ये बताइए। नहीं होगा, कोई नहीं काट सकता है इस पे, ठीक है। समझ में आ गया कि कैसे लिखा जाता है आंसर? I hope so कि आपको समझ में आया होगा। तो ये बस दो मार्क्स का था, ठीक है। तो अगर जब आपको, अगर आपको कंप्लीट नॉलेज है किसी चीज़ का, तो देखिए मैंने क्या बोला, कंप्लीट नॉलेज रहने से मतलब नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पे आपका कॉपी जा रहा है, तो आपको क्या रिप्रेजेंट करना है, आपको अपना लिखने की कला, मतलब नॉलेज ही नहीं काम आएगा, लिखने का नॉलेज रहना चाहिए और किस तरह से रिप्रेजेंट करना है ये आपको मालूम रहना चाहिए, ठीक है। I hope so कि आप लोगों को जो है ये चीज़ समझ में आई होगी और जो है आपको थोड़ा क्लियरिटी मिला होगा कि एग्ज़ाम में किस तरह से लिखना है, ठीक है। अब जो चलिए जो है ये क्वेश्चन जो है क्वेश्चन नंबर टू जो है, क्वेश्चन नंबर टू, ठीक है, question number one, sorry question number one जो है, what do you mean by equipotential surface, समविभवीय तल से आप क्या समझते हैं, इक्विपोटेंशियल सरफेस क्या है। तो इसका जो है क्वेश्चन, इसका जो है आंसर आप हमको, आप हमको लिख करके, इसका जो आंसर है लिख करके आप हमको, अब जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन जब हम लिखेंगे तो सिंपली आप यहाँ से लाइन वगैरह कुछ मत खींचिएगा, सिंपली आप जो है कुछ स्पेस दे दीजिएगा और यहाँ पे आंसर नंबर टू, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर लिख दीजिएगा, यहाँ कि जैसे कि दूसरा का, दूसरा का आंसर या पहला जो भी नंबर दे रहे हैं आप उसका आंसर यहाँ पे कर दीजिएगा, या सिंपली दूसरा दीजिएगा, उसको यहाँ पे आंसर इस तरह से लिखिएगा, ठीक है। उसके बाद से फिर हेडिंग दे करके फिर उसको प्रोसीड करिएगा। तो ये जो पहला क्वेश्चन था मेरा क्या था, what do you mean by equipotential surface, तो इसको जो है आप हमको, आप हमको लिख करके दिखाइएगा, ठीक है। आप हमको लिख करके दिखाइएगा। हम लोग का जो है टेलीग्राम ग्रुप है, टेलीग्राम ग्रुप है, ठीक है, टेलीग्राम ग्रुप है, उसमें जो है आप लिख करके, लिख करके पोस्ट कर सकते हैं, पोस्ट कर सकते हैं और हम उसमें आपको आंसर चेक करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जो है किसका सबसे बेस्ट आंसर था, किस स्टूडेंट का बेस्ट आंसर था, ठीक है। अगर आप टेलीग्राम यूज नहीं करते, अगर आपके पास इंस्टाग्राम यूज करते हैं, इंस्टाग्राम, इंस्टाग्राम, तो आप क्या करिएगा, आंसर लिख करके, अपने आंसर को लिख करके आप पोस्ट करिएगा, पोस्ट करिएगा, ठीक है। और उसमें जो है Saraswati Classes को, Saraswati Classes का भी इंस्टाग्राम पेज है, आप जा करके चेक कर सकते हैं। उसमें जो है Saraswati Classes को आप टैग कर दीजिएगा। I hope so कि आपको पता होगा कि इंस्टाग्राम कैसे यूज करते हैं, ठीक है, और कैसे टैग किया जाता है। तो टैग कर दीजिएगा तो वहाँ पे जाकर के हम आपका वहाँ भी आंसर देख सकते हैं। तो आपके पास दो ऑप्शन है, अगर टेलीग्राम ग्रुप में नहीं है तो वहाँ भी कर सकते हैं, और इंस्टाग्राम पे भी आप टैग कर दीजिएगा हमको, हम वहाँ पे आपका जो है एकदम डेफिनेटली आंसर देखेंगे। और जिस बच्चे का भी आंसर सबसे बेस्ट आंसर होगा उसको हम यहाँ पर ले करके आएंगे और बताएंगे कि देखिए कि इस स्टूडेंट ने कितने बेस्ट वे में और कितनी अच्छी तरह से आंसर लिखा है, ठीक। और अदर स्टूडेंट्स को भी मैं बोलूँगा कि इस तरह से फॉलो करें, ठीक है। तो आप लोग अपना बेस्ट दीजिएगा और याद रखिएगा इसमें दो ही नंबर है, दो ही नंबर है, ऐसा नहीं कि बेस्ट देने के चक्कर में हम पूरा पेज लिख दिए, ठीक है। तो दो नंबर के अकॉर्डिंग लिखना है। देख लीजिए कितना नंबर है, दो नंबर है। मैंने जो ये लिखा है दो नंबर के अकॉर्डिंग लिखा है, दो नंबर के अकॉर्डिंग। हार्डली कितना लाइन लिखा है, एक दो तीन चार पाँच छः सात, सात लाइन लिखा हार्डली, मतलब सात लाइन भी नहीं गिनेंगे इसको हम लोग, ठीक है। I hope so कि आपको पूरा जो है समझ में आया होगा। तो आपको करना क्या है, अगर आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक जो है कहीं ना कहीं मिल जाएगा, देख लीजिएगा चैनल पे, ठीक है। अगर इंस्टाग्राम पे देख लीजिएगा, अबाउट सेक्शन में आपको जो है इंस्टाग्राम का मिल जाएगा। तो वहाँ पर क्या कर देना है, Saraswati Classes इस तरह से होगा, सरस्वती अंडरस्कोर क्लासेस, फिर क्लासेस, फिर अंडरस्कोर अंडरस्कोर, इस तरह से है, ठीक है। तो और नहीं भी पता चल रहा होगा तो आप लोग क्या करिएगा, जाइएगा अबाउट सेक्शन में, चैनल के अबाउट सेक्शन में जाइएगा, वहाँ पे जब देखिएगा वहाँ पे ट्विटर का होगा, फिर आपको इंस्टाग्राम का होगा, फिर अलग-अलग सोशल मीडिया का होगा। तो इंस्टाग्राम वाले लिंक पे क्लिक करिएगा तो वहाँ से आपको पता चल जाएगा। और टैग वगैरह कैसे करना है आपको, I hope so कि अभी आप मॉडर्न युग में रह रहे होंगे तो ज़रूर है कि इंस्टाग्राम पे, इंस्टाग्राम पे कैसे टैग करते हैं वो आपको मालूम रहना चाहिए, ठीक है। तो ये था हम लोगों का जो है दो नंबर का, कैसे हम लोग लिखते हैं राइटिंग वो तो हमको बताइएगा। तो ये तो पहले, सबसे पहली बात तो इसका जो है आंसर हमको लिख करके बताइएगा, ठीक। हम देखेंगे कि कितने बच्चे एक्टिव है। अगर ज़्यादा बच्चे एक्टिव होंगे तो इस सेशन को हम कंटिन्यू करेंगे और जितने भी आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं दो नंबर वाले, जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं दो नंबर वाले, वो हम दोनों मिल के खुद, हम दोनों मिल के कौन कौन, हम और आप मिल के खुद कुछ क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे, कुछ क्वेश्चन आप सॉल्व करिएगा और जिसका सबसे बेस्ट आंसर होगा उसको यहाँ पर हम लेकर के आएंगे, ठीक है। I hope so कि आपको पूरा मॉडल समझ में आ गया होगा। देखते हैं कि आपको, आप जो है इस वीडियो पे हमें कितना सपोर्ट करते हैं और इस चीज़ को हम लोग कितने आगे तक ले जाते हैं। अगर सपोर्ट नहीं मिलेगा तो ऑब्वियस है मुझे रोकना पड़ेगा, क्योंकि अगर सपोर्ट नहीं मिलेगा और कुछ ग्रोथ नहीं होगा तो कोई पॉइंट नहीं बनता है कि हम इस चीज़ को कंटिन्यू रखें। तो ये सब चीज़ें आप लोगों के हाथ में है, ठीक है। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, और I hope so कि मैं आपके आंसर का वेट करूंगा और जो है देखूंगा कि आप किस बच्चे ने सबसे बेस्ट लिखा है। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करिए, क्योंकि इस चैनल पे बहुत ही अमेजिंग कंटेंट आने वाला है जिसका कि आप उम्मीद भी नहीं कर सकते हैं। ठीक है, जब तक आपका एग्जाम आएगा तब तक आपको इतना जान लीजिए कि ये चैनल बहुत यूजफुल होने वाला है। तो अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, एकदम आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you.